ये फिर आ गया।
Doston barish ka mausam आ गया है।
अच्छा।
आज मैं आपको पांच ऐसी बातें बताने वाला हूं जो आपको गाड़ी चलाते समय ध्यान में रखना है।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
नंबर एक, अगर आप एक नए DRIVER हैं और आप गाड़ी चलाना सीख रहे हैं तो बारिश के मौसम में गाड़ी धीरे चलाएं, कभी भी हाई स्पीड में ना चलाएं। नंबर दो, नंबर दो पे अगर आप गाड़ी चला रहे हैं और आपके सामने पानी डूबा हुआ है, आप अपनी गाड़ी को वहां से निकाल रहे हैं तो आप अपनी गाड़ी को एकदम धीरे निकालें, क्योंकि अगर आप हाई स्पीड में गाड़ी निकालते हैं तो दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि रोड के साइड से ऑटो, बाइक या कोई पैदल चलता रहता है, उसके ऊपर पानी चला जाता है। तो गाड़ी चलाते समय इन बातों का ध्यान रखें। नंबर तीन, अगर आप गाड़ी चला रहे हैं और आपके सामने ज़्यादा पानी डूबा हुआ है और आपको मजबूरी में वहाँ से गाड़ी निकालना ही है, पहली बात तो आपको निकालना नहीं है, लेकिन अगर आप निकाल ही रहे हैं तो आप अपनी गाड़ी का रेस कभी भी ना छोड़ें, बराबर रेस देते रहें और गाड़ी फर्स्ट गियर में ही रखें, सेकंड या थर्ड गियर में गाड़ी ना रखें, नहीं तो आपका गाड़ी बंद हो जाएगा और आप परेशान हो जाएंगे। नंबर चार, नंबर चार पे अगर आपकी गाड़ी पानी में से बाहर निकल जाती है उसके बाद तुरंत अपने गाड़ी को हाई स्पीड में ना भगाएं। क्या होता है अगर आप हाई स्पीड में भगाते हैं, कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर आपका गाड़ी पानी से तुरंत बाहर निकलता है तो गाड़ी के ब्रेक में पानी चला जाता है और गाड़ी का ब्रेक नहीं लगता है, बहुत हल्का लगता है। अगर आप हाई स्पीड में गाड़ी चलाते हैं और आपके सामने कोई दूसरी गाड़ी आ जाती है अचानक, तो आप अपने गाड़ी में ब्रेक लगाएंगे तो शायद आपकी गाड़ी कंट्रोल ना हो। तो इसके लिए दोस्तों जब गाड़ी आपकी पानी से बाहर निकल जाए तो तुरंत हाई स्पीड में गाड़ी ना चलाएं, एकदम धीरे चलाएं। जब गाड़ी का ब्रेक बराबर लगने लगे उसके बाद ही गाड़ी को हाई स्पीड में चलाएं। नंबर पाँच, नंबर पाँच बहुत ही उपयोगी है जो मैं आपको लास्ट में बता रहा हूँ। दोस्तों अपने गाड़ी में हैमर ज़रूर रखें। क्या होता है कभी-कभी कहीं पे बहुत ज़्यादा पानी डूबा रहता है और गाड़ी बंद हो जाता है। दोस्तों गाड़ी बंद होने के बाद गाड़ी का ग्लास नहीं खुलता है और उस समय सफोकेशन गाड़ी के अंदर होने लगता है। आपने सुना होगा कितने लोगों की मौत भी हो जाती है। तो आप अपने गाड़ी के अंदर हैमर ज़रूर रखें। हैमर रखेंगे तो आप गाड़ी का कांच तोड़ सकते हैं और आपको ऑक्सीजन मिल सकता है और आप बाहर भी निकल सकते हैं। तो हैमर रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी गाड़ी में हैमर नहीं है और आप ऐसी जगह पे फंस जाते हैं तो एक और उपाय है जो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो गाड़ी का हेड रेस्ट होता है, इससे आप सिर्फ हेड रेस्ट नहीं कर सकते हैं, ज़रूरत आने पर ये दोस्तों हैमर का काम कर जाएगा। आप इसे इस तरह से निकाल लीजिए और ये जो कांच होता है इस पर मारोगे तो आराम से कांच टूट जाएगा और आपको ऑक्सीजन मिलेगा और आप गाड़ी के बाहर भी आराम से जा सकते हैं। तो दोस्तों है ना उपयोगी। अगर आपको जानकारी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद।